नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रजाक और आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के वीडियो में हम हर उस डिटेल के बारे में जानेंगे कि क्यों Twitter और India में अनबन बढ़ती ही जा रही है। सबसे पहले हम देखेंगे कि गवर्नमेंट के नए IT rules क्या है, कुछ Social Media sites इससे नाखुश क्यों हैं, कैसे Twitter ने बीजेपी के कुछ मिनिस्टर्स के ट्वीट पर Manipulated Media का टैग लगा दिया, हमारे जो IT minister है Ravi Shankar Prasad, उनके Twitter हैंडल को ब्लॉक कर दिया गया, और कैसे Twitter ने सिर्फ गलती ही नहीं बल्कि एक बहुत बड़ा पाप कर दिया है India के मैप को गलत दिखा के। दूसरी बार पूरी डिटेल में डिस्कशन होगा इसके बारे में, वीडियो एंड तक देखिए। सबसे पहले नए IT rules. अगर आप याद करने की कोशिश करें तो कुछ सालों पहले मॉब लिंचिंग के बहुत सारे केसेस आते थे। Social Media sites जैसे कि फेसबुक, व्हाट्सएप, इन्होंने इन मैसेजेस को, हेटफुल मैसेजेस को स्प्रेड करने में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, जिससे कि मॉब लिंचिंग्स और बढ़ गए। इसी के चलते देश को एक नया चैलेंज फेस करना पड़ा और सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में Tehseen Poonawalla versus the Union of India के केस में गवर्नमेंट को ये निर्देश दिए कि वो कुछ कानून लेके आए, कुछ ऐसे कड़क कानून लेके आए जिससे कि हेटफुल मैसेजेस और उससे रिलेटेड क्राइम्स पर अंकुश लगाया जा सके। इसी के ठीक एक साल पहले 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट को यह भी निर्देश दिए थे कि वो ऐसे कड़क कानून लेके आए जिससे कि images related to child pornography, videos related to rapes, gang rapes, उन पे भी एक अंकुश लगाया जा सके और ऐसी चीजें Social Media पर वायरल ना हो। इन्हीं सारे मुद्दों को ध्यान में रखते हुए हमारी करंट गवर्नमेंट ने फरवरी 2021 में नए IT rules लागू कर दिए और हमारे गवर्नमेंट का यह मानना है कि इन नए IT rules से ऑर्डिनरी इंटरनेट यूजर्स को एम्पावरमेंट मिलेगी, उनका सशक्तिकरण होगा। मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि गवर्नमेंट ने Social Media sites और ओटीटी प्लेटफॉर्म्स जैसे कि नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम, उनको एक रिड्रेसल मैकेनिज्म और टाइमली रेजोल्यूशन ऑफ ग्रीवेंसेस जैसे कि इश्यूज और प्रॉब्लम्स से रिलेटेड जो भी उनका निवारण होगा उसके लिए एक ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर की स्थापना करने की मांग कर दी है। ये जीआरओ जो होगा वो रेसिडेंट होगा India में और इन नए IT rules में स्पेशल एम्फेसिस दिया गया है विमेन एंड चाइल्ड प्रोटेक्शन पर, सेक्सुअल वायलेंस पर और Fake news पर। इनिशियली जब गवर्नमेंट ने फरवरी 2021 में नए IT rules लाए थे तब गवर्नमेंट ने 3 महीने का एक्सटेंशन पीरियड दिया था Social Media sites को to comply with the new IT rules. कई Social Media sites और इंटरनेट जायंट्स जैसे कि गूगल, टेलीग्राम, फेसबुक, कू ऐप, उन्होंने अपनी डिटेल शेयर कर दी है गवर्नमेंट के साथ, पर Twitter ने अभी तक नए IT rule से कंप्लाई नहीं किया है। इनफैक्ट वो ये डिमांड कर रहे हैं कि उनको और थोड़ा टाइम दिया जाए to comply with the new rules. और ऐसे में Twitter ये भी डिमांड कर रहा है कि उनके यूजर्स की, पब्लिक की फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशंस को सेफगार्ड किया जाए। इन सबके बीच व्हाट्सएप ने भी गवर्नमेंट के इन नए IT rules के खिलाफ दिल्ली कोर्ट में केस दर्ज कर दिया। देखिए, नए IT rules जो है ना, उसमें क्लॉज है first originator of the information वाला। अब गवर्नमेंट का स्टैंड ये है कि कोई भी हेटफुल मैसेजेस या फिर Fake news अगर स्प्रेड की जाए तो उसका फर्स्ट ओरिजिनेटर कि कहां से इंफॉर्मेशन पहली बार ओरिजिनेट हुई है, उस बंदे को पकड़ा जाए और उस पर मुकदमा चलाया जाए। बट व्हाट्सएप कहता है कि उससे उनका जो प्रॉमिस है end to end encryption वाला वो टूट जाता है, जिसकी वजह से वो अपने यूजर्स को फुल प्रोटेक्शन नहीं दे पाएंगे। सिर्फ Twitter और व्हाट्सएप ही नहीं तो मीडिया इंडस्ट्री के कई लोग along with ordinary internet users, उनका ये मानना है कि ये जो नए IT rules है ये मोदी गवर्नमेंट लोगों के डिसेंटिंग वॉइसेस, जो कि मोदी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करने वाले वॉइसेस है, उनको कंट्रोल करने के लिए, रादर उनको सप्रेस करने के लिए लाए गए हैं। और उनका ये डर असलियत में तब बदला जब बीजेपी लेड गवर्नमेंट ने Twitter को ये नोटिस जारी कर दिए कि नरेंद्र मोदी रिलेटेड जो भी क्रिटिसाइजिंग ट्वीट्स होंगे आप उनको निकाल देना। यहाँ पर क्रिटिसाइजिंग ट्वीट्स का मतलब है कि जब हमारा देश कोरोना महामारी से लड़ रहा था, जूझ रहा था, परेशान था, तब नरेंद्र मोदी जी कोलकाता में अपने इलेक्शन रैलीज में बिजी थे। बट हमारे गवर्नमेंट का यह कहना है कि अगर Social Media sites को India में काम करना है तो नए IT rules को लागू करना पड़ेगा। हमारे मिनिस्टर्स का कहना है कि according to the law of the land, according to the constitution of India, article 19 जो कहता है कि freedom of speech and expression, वो एब्सोल्यूट नहीं है, माने कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं, पर ये रेस्ट्रिक्शंस अगर नेशनल सिक्योरिटी पर थ्रेट हो या फिर इंटीग्रिटी पर थ्रेट हो तभी लगाए जा सकते हैं। बट एक इंटरेस्टिंग चीज मैं अगर आपको यहाँ पर बता दूं तो गवर्नमेंट ने अभी तक नेशनल सिक्योरिटी एंड थ्रेट को पूरी तरह से क्लैरिफाई नहीं किया। It is subject to interpretation. And मुझे लगता है कि अगर सिर्फ इंटरप्रिटेशन की बात आए तो कोई भी अगर गवर्नमेंट को और उनकी पॉलिसीज को क्रिटिसाइज भी कर दे तो भी उनको थ्रेट टू द नेशन कहा जा सकता है। You know, anti nationals. You know, कभी कभी तो मुझे लगता है कि हमारे फोर फादर्स ने, हमारे फ्रीडम फाइटर्स ने जो एक लड़ाई लड़ी थी हक की आवाज के लिए, you know, voice of dissent के लिए, वो कहीं ना कहीं ये प्रेजेंट गवर्नमेंट क्रश कर रही है, ओनली because हमारे जस्ट क्रिटिसिज्म को ये स्नोफ्लेक्स हैंडल नहीं कर सकते। और चीजें तो बद से बदतर तब हुई जब Twitter ने बीजेपी के कुछ मिनिस्टर्स के ट्वीट को ही Manipulated Media का टैग दे दिया। अब हुआ ये कि हमारे जो बीजेपी के स्पोक्स पर्सन है Sambit Patra जी, उन्होंने Twitter पर एक पोस्ट पब्लिश कर दी। अकॉर्डिंग टू हिम ये जो एक पोस्ट थी वो एलिजिडली एक टूल किट था by some Congress leaders to demean the present government और उनका handling of the COVID nineteen situation. But Twitter ने इस पर काफी थरो इन्वेस्टिगेशन किया और ये पाया कि उनका लेटर हेड, फॉन्ट्स, साइज वो मैच नहीं कर रहा और इनफैक्ट ये कॉपी पेस्टेड मटेरियल है, तो इसलिए Sambit Patra के इस ट्वीट को उन्होंने Manipulated Media का टैग दे दिया। अब इससे गवर्नमेंट गुस्सा हो गई और उन्होंने कहा कि आपने जो हमारे मिनिस्टर्स के ट्वीट्स को Manipulated Media का टैग दे दिया है वो जल्द से जल्द हटाए। पर Twitter ने तो उसका उल्टा ही कर दिया। Twitter ने इनफैक्ट और भी BJP Ministers के ट्वीट्स को Manipulated Media का टैग दे दिया।
एंड साइमल्टेनियसली हमारे जो आईटी मिनिस्टर है Ravi Shankar Prasad जी, वो कॉन्स्टेंटली Twitter को क्रिटिसाइज कर रहे थे। इनफैक्ट वो काफी बार उनको वार्न भी कर रहे थे कि आप हमारे नए आईटी रूल्स से कंप्लाई कीजिए, उनको फॉलो कीजिए। इनफैक्ट वो तो इस हद तक गए कि उन्होंने Twitter को साफ-साफ शब्दों में कहा कि एक अमेरिकन कंपनी हमें और हमारे देश को freedom of speech and expression के बारे में ना सिखाए। उनका कहना है कि आप हमें क्रिटिसाइज कीजिए, मोदी जी को क्रिटिसाइज कीजिए, गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कीजिए, पर आपको हमारे नए आईटी रूल से कंप्लाई करना ही होगा। Really Prasad ji, are you for real? क्या मैं सच में मोदी जी को क्रिटिसाइज कर सकता हूं? छोड़ो यार, कुछ भी बात करते हैं। एनीवेज, जब यह माहौल गर्म ही था तब Twitter ने और एक कांड कर दिया। Twitter ने प्रसाद जी का अकाउंट एक घंटे के लिए बैन कर दिया। बोलो। एंड अपेरेंटली उनका ये अकाउंट ब्लॉक होने का रीजन ये है कि उन्होंने कोई फलाना DMCA करके कोई उनका लॉ है यूएसए में, उसको फॉलो नहीं किया था। इनफैक्ट उसको फ्लाउट कर दिया था, ऐसा Twitter का कहना है। तो मतलब Twitter यूएसए के लॉज हमारे मिनिस्टर्स में घुसा रहे हैं और हमारे मिनिस्टर्स सिर्फ उनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, वार्न कर रहे हैं कि मैं बंद कर दूंगा, आप हमारे लॉज से कंप्लाई कीजिए वरना अच्छा नहीं होगा। और आश्चर्य की बात तो यह है कि कुछ गुस्साए हुए फॉलोअर्स Twitter पर ही Twitter बैन करने की डिमांड रख रहे थे। अब ऐसे लोगों को क्या बोले, छोड़ो। बट Twitter ने 27 और 28 जून को कुछ ऐसा कर दिया जिससे भले आप मोदी फॉलोअर हो या ना हो, बट एज इंडियन आपको गुस्सा आना ही चाहिए। Twitter ने जानबूझकर, एंड मार्क माय वर्ड्स, जानबूझकर इंडिया का गलत मैप डिस्प्ले कर दिया उनके ऑफिशियल पेज पर। जानबूझकर मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये उनकी पहली गलती नहीं है। कुछ सालों पहले भी Twitter ने इंडिया का गलत मैप डिस्प्ले कर दिया था जिससे कि बहुत अप्रोर हुआ था। तब Twitter ने खुद माफी मांगी थी और करेक्ट मैप डिस्प्ले कर दिया। और इस बार Twitter ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख को इंडिया से अलग एक अलग कंट्री दिखा दी। देखिए, कुछ सालों पहले Twitter ने अक्साई चिन को एक चाइनीज टेरिटरी दिखा दी और जम्मू कश्मीर और लद्दाख को इस बार एक अलग कंट्री दिखा दी। मुझे समझ में नहीं आता कि देखिए 2011 से चाइना में Twitter पूरी तरह बैंड है, तो क्यों ऐसा क्या रीजन है कि Twitter जो इंडिया में फुल्ली फंक्शनल है वो हमारे किसी टेरिटरीज को एक चाइनीज टेरिटरी दिखाता है जहां पर वो कंप्लीटली बैन है। इसी के चलते अभी रिसेंटली एक नई न्यूज भी सामने आई है कि Twitter ने इंडियन गवर्नमेंट से माफी मांगी है और उन मैप्स को अपने ऑफिशियल पेज से निकाल दिया है। बट आई थिंक Twitter ने अपनी हद पार कर दी है। This might be the last nail in the coffin. Twitter का ये जो मूव था गलत मैप डिस्प्ले करने का, only to take revenge from the Indian government, ये उन पे बैकफायर करेगा फॉर श्योर। और अभी इस करंट सिचुएशन में बहुत सारा एंग्विश है, गुस्सा है इंडियन लोगों में, और इस टाइम पर अगर इंडियन गवर्नमेंट कोई भी डिसीजन लेती है Twitter के अगेंस्ट तो वो जस्टिफाइड होगा। इसी के चलते एक पुलिस कंप्लेंट भी लॉन्च हुई है Twitter इंडिया के चीफ एमडी मनीष महेश्वरी के against, of course for showing the wrong map of India. आपको यहाँ पर शायद लग रहा होगा कि Twitter इतना नाटक कर रहा है तो अदर सोशल मीडिया साइट्स जो है वो क्यों इंडियन लॉ से कंप्लाई कर रहे हैं। तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि India is a huge market for such social media sites. China में तो आपको पता है ये सारे सोशल मीडिया साइट्स बैंड है, तो जो वर्ल्ड की सबसे बड़ी पॉपुलेशन वाली कंट्री है वो तो हट गई, तो सेकंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री जो है इंडिया, अब ये सबसे बड़ी मार्केट है इन Social Media sites के लिए। बड़ी मार्केट मतलब बड़ा यूजर बेस, बड़ा यूजर बेस मतलब ज्यादा एडवर्टाइजिंग, ज्यादा एडवर्टाइजिंग माने ज्यादा पैसे, तो ज्यादा पैसे कोई क्यों छोड़ना चाहेगा। इसलिए बहुत सारी Social Media sites ने ये सोचा कि गवर्नमेंट से पंगा ही क्यों लेना है, कंप्लाई कर लेते हैं, अपना धंधा आराम से चला लेंगे। बट जो भी हो, the ball is in our court now. Individually it's our responsibility कि हम अथॉरिटीज की नोटिस में लाएं अगर कोई हेटफुल क्राइम होता है, कोई मैसेजेस ऐसे लीक होते हैं, child pornography, rapes, gang rapes, अगर उनसे रिलेटेड कोई इमेजेस, वीडियोस डिस्प्ले होते हैं या फिर लीक होते हैं, तो इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हम लोकल अथॉरिटीज को, रिलेटेड अथॉरिटीज को इन सारी चीजों के बारे में बताएं। ऑल्सो मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि whether you are a leftist, a centrist और अ राइटिस्ट, मैटर नहीं करता। अगर कोई भी कंपनी हमारे इंडिया की इंटेग्रिटी को, उसके यूनिटी को चैलेंज करती है, तो हमें एकजुट होना ही पड़ेगा। यहाँ पर यूनिटी और इंटेग्रिटी से मेरा मतलब है, फॉर एग्जाम्पल Twitter ने जो किया डिस्टॉर्टिंग मैप ऑफ इंडिया, ये बिल्कुल भी एक्सेप्टेड नहीं होना चाहिए किसी भी इंडियन के लिए। आपको क्या लगता है, आपका क्या मानना है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। ऑल्सो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँ कि ऐसे वीडियोस लाने के लिए काफ़ी research, script writing, video editing, बहुत सारे एफर्ट्स लगते हैं, तो मैं अप्रिशिएट करूंगा अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें, so that it gives me a reward, a motivation to make more informative content for you. My name is Prajak and I'll see you in the next one. Jai Hind.